नमस्कार बहुत वागते आप सभी का आप देख रहे स्पेशल रेपोट आपके साथ मैं हूँ मम्ता अतिवारी कॉलकाता रेप एंड मजर केस की गुत्ती सुलजनी की जगा और उलजती दिख रही है 15 दिनों बाद भी देश की सबसे तेश तर्रा जांट एजनसी CBI ठोज सबूतों के लिए हाथ पैर मारती दिख रही है CBI को अपकुल साथ लोगों को जूट पकड़ने वाली मशीन के सामने बैठा रही है जिनसे इनके बयानों में जो विरोदभास है वो क्लियर हो सके हाले कि इसमें भी आज आरोपी संजर रॉय का टेस्ट कल के लिए चाल दिया गया देश सवाल पूछ रहा है कि कौलकता फाइल्स की क्लोजर रेपोर्ट आखिर कब आईगी ये रेपोर्ट देखे दिवारों और बंद दरवाजों के पीछे वो चीखती रही रहम की भीख मांगती रही आखरी सांसों तक लड़ती रही जबकि ना उसने कम कपड़े पहने थे ना वो आधी राग घर से निकली थी ना सुनसान स्राक पर थी उसकी तो गर्दन में जान बचाने वाला आला था थिर्वी उसे नोचा गया खसोटा गया असमत लूटी गई मौद के मुँँ में जोक दिया गया हैवानियत की सन्न कर देने वाली कहानी आ देश उबल रहा है देश सवाल पूछ रहा है देश इंसाफ मांग रहा है डॉक्टर बीटिया का बलात्कारी कौर, डॉक्टर बीटिया का कातिल कौर, डॉक्टर बीटिया की रूप को कब मिलेगा सुकूर, किसी के पास जवाब नहीं है, किसी के पास आठ और नौ अगस्त की तरमियानी रात का हिसाब नहीं है क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, क्यो हुआ, किस ने किया, कौन-कौन शामील देश की सबसे बड़ी जाच एजनसी, Center Bureau of Investigation यानि CBI परत-दर-परत तलाश कर रही है केस का रेशा-रेशा खंधाल रही है, लेकिन सवाल अब भी अनसुलजे है पंद्रह दिन बाद, कितने मिले सबूट, कितने मिले गवाह, कितने दूर रह गए हैं कानून के हाथ डॉक्टर बिटिया को कब मिलेगा इनसाफ नियूस एचिन इंडिया की सबसे बड़ी पड़तार तक कौलकाता फाइल्स पड़काता केस की डिटेल दिखाने से पहले पिड़ता के पिटा ने क्या कहा सुनी प्रशासन ने बड़ी चुक कि एपहले से तो हमको हस्पपटाल के जो डिपार्मेंट जो है जिसका पस मेरा लेर्की को भेजा था हूँ ऑँ डूटी में था एक उन ड्यूटी में एक जो लेर्का हो या लेर्की जिसके काम करता है जैसे हमारा आप अंदर तिंचे राज में काम करता है उसका जो जम्मेदरी है तो हम मेरा यह ना कोई दुरकटना घट जाए तो मेरा आमको पर जम्मेदरी पढ़ेगा लेकिन उस लोग अभी तक इसके बारे में आज इतना दिन में कोई आमको फोन से भी बत नहीं जब उनका सेज़ करती हैं दिल्ली से एक विशेश टीम आकर यह पोलिग्राप टेस्ट को कर रही है जिसमें संजे रॉय इसके लावा पूर्स प्रिंसपर संदीब गोश दो टेनी डॉक्तर एक इंटन और दो अन्य स्टाप शामिल हैं सीबी आई स्टेस के जरीए जानना चाहती है कि आखिर आट और नो अगस्ट की राग सेमिनर हॉल में क्या हुआ था तो ये तो क्लियर होता जा रहा है कि इस केस से जुड़े वो कौन से और कितने किरदार हैं जिन पर सीबी आई अपनी जाच फोकस कर रही है नमबर वद आरोपी संजे रॉय जिसे 14 दिनों के लिए जेल भेजा जा चुका है नमबर दो आरजिक करका बुरू प्रिंसिपल डॉक्टर संदीप घोष नमबर ती फॉस्ट इयर बीजी डॉक्टर अरका नमबर चार फॉस्ट इयर बीजी डॉक्टर सौमीत्र नमबर पांच हाउस स्टाफ गोलाव नमबर चे एक इंटर्न सुफदीब नमबर साथ अस्पताल का एक और स्टाफ इन सब को पॉलिग्राफिटेस्ट से गुजरना होगा डॉक्टर रेप एंड मडर केस की कड़िया बहुत उलची हुई है CBI का मानना है कि जो भी बयान उसने अब तक दर्च किये हैं उसमें कई बयान ऐसे हैं जिनमें विरोधा भास है CBI ने सुप्रेम कोर्ट में इस बात को लेकर यहां तक दावा किया कि कॉलकाता पुलिस ने क्राइम स्टीन को सुरुक्षित नहीं रखा बड़ा सवाल ये भी है कि CBI ने जिस क्राइम सिन के C.F.S.L. के एक्सपर्ट के जरीये चार्च करवाई क्या C.F.S.L. के एक्सपर्ट छुपे हुए सबूत नहीं तलाश कर पा रहे पुर्व प्रिंस्पल संदीप घोश्ट से लगतार पूच ताच करने के बाद फॉलिग्राफिय में जो सवाल पूचवे जा रहे हैं वो इसी से संबद दीद हैं पहला जो सबसे पहले मैंने पकड़ा था वो स्टूडेंट लोग को फेल करवाते थे फेल करा करके उनसे पैसे अच्छे खासे रकम असूलते थे और जो उनके बात नहीं सुनते थे कुछ उसमें स्टूडेंट थे जो ये पैसा को कलिक करते थे फिर उन्हीं जूनियर स्टूडेंट को वो शराप पिलाते थे उनको पैसे का लालच लट लगाते थे इसके इलावा बहुत सारा बेयाईनी काम जैसे बोडी का लेके तसकरी करना जैसे बायमेडिकल विस्ट का मैंने बताया था इसको भी मैंने एक्सपोस किया था संदीप घोष क्या च्छिपा रहे हैं क्या बता रहे हैं उमीद है कि पॉलिग्राफी टेस्ट से दूद का दूद पानी का पानी हो पाएगा लेकिन उस राग क्या हुआ था इस गुद्धी को समझने के लिए सबसे पहले सिक्वेंस समझना होगा सुत्रों के मुताबिक आठ नौ अगस्त की रात वारतात की टाइम लाइन इस तरह से है पीडिता और दो फस्ट येर के छात्र अरका और समित्र ने बारवजे रात को साथ में डिनर किया इसके बाद वो समिनार रूम में गे जहाँ वो डिर से दो बजे तक रहे और नीरत चोपड़ा का जैवलीन फाइनल देखा समिनार रूम के सामने स्लिप रूम है जहां डौक्टर आराम करते ही अलका और समित्र स्लिप रूम में गए जबकि पेड़िता समिनार रूम में आराम करने लगी गोलाम ने पौने तीन वजे तीसरी मंजिल पर जाने की बात कही जबकि सुभदीप ने कहा कि वो इंटरन रूम में था तीनों कमरे, समिनार हॉल, स्लिप रूम और इंटरन रूम तीसरी मंजिल पर एक दूसरे के बात रहे इसलिए सवाल उठ रहे हैं कि चार डॉक्टरों में से क्या किसी एक ने भी समिनार हॉल में उस रात क्या हुआ ये जान पाए सीबी आई चार डॉक्टरों और दो स्टाफ से यही समझनी की कोशिश कर रही है इसलिए जूट पकड़ने वाली मशिन का इस्तेमाल कर रही है इन लोगों से जो सवाल पूछे जा रहे हैं उसकी लिस्ट भी देख लीशे खाना खाने के बाद आप कहां गए? क्या आपने बिडिता की चीख सुनी? बारदात का पता चलने पर आपने क्या किया? सवाल है कि बिडिता को आखरी बार जिन्दा देखने वाले चार डॉक्टरों के पॉलिग्राफ टेस्ट से सीबी आई को क्या हासिल हो सकता है? और उससे भी बड़ा सवाल है कि सीबी आई के सामने ऐसी कौन सी चुनौती आ गई है? जिसके चलते उसे एक दो नहीं बलकि साथ लोगों के पॉलिग्राफ टेस्ट कराने की जरुद पड़ गई? इस वारदात के अगले दिन कोलकता पुलिस ने संजे रॉय को गिरपतार किया था कोलकता पुलिस संजे रॉय की गिरपतारी के बाद इस मामले को जितना ओपन एंचेट मान रही थी सीबी आई को ऐसा नहीं लगता है कोलकता पुलिस की नजर में मुख्यारोपी संजे रॉय है लेकिन सीबी आई असली काति तक पहुचने के लिए साथ किरदारों का पॉलिग्राप टेस्क करा रही है बता दे कि कोलकता पुलिस ने सेमिनर हॉल में मिले एक ब्लूटूथ के जरीए अगले दिन संजे रॉय को गिरपतार किया था असल में सीबी आई के सामने सबसे वड़ी चुनोती ये है कि सीबी आई उन्ही सबूतों पर जाज करने के लिए मजबूर है जो कलकता पुलिस से सीबी आई को मिले है जैसे कलकता पुलिस द्वारा लिया गया पिडिता का डिने सेम्पल सीबी आई के एंट्री से पहरे पिडिता के बॉड़ी का पोस्ट माटम हुआ और बाद में अंतिम सल्सकार भी कर दिया गया इस वज़े से अब दोबारा सेम्पल नहीं लिया जा सकता सीबी आई के पास ना बॉड़ी है नहीं स्पॉर्ट पर मौजूद पूरे साक्ष मौका ए वारदात पर एक से जादा लोगों के फुट प्रिंट्स भी जांच में अर्चन पैदा कर रहे हैं जाहिर है टेक्निकल सबूत जुटाने में भी सीबी आई को दिक्कते आ रही हैं मतलब सवाल खुम फिर कर वहीं पहुच जाता है कि क्या आरोपी संजे राही खातिल है या खातिल कोई और है क्या क्तल एक से जादा लोगों ने मिल कर किया या कितल संजे राय ने किया और सबूत किसी और ने मिठाए क्या कोलकाता पुलिस के थियोरी सीबी आई के गले ने ही उतर रही सीबी आई की टीम ने मौकाई वारदात का कई बार मुआयना किया यहां तक कि मौकाई वारदात की 3D मेपिंबी की गई ताकि कोई सबूत सीबी आई के हाथ लग पाए सीबी आई सेमिनर हॉल में छुपे अधरश सबूतों को जुटाने की भी कोशिश कर रही है पॉलिग्राफ टेस्ट के डिटेल आपको भी जरूर जानी चाहिए क्योंकि जुट पकड़ने वाली यह मशीन आखिर कितना जुट पकड़ पाती है और कैसे पकड़ती है सबसे पहले जानिए कि क्या होता है पॉलिग्राफी टेस्ट पॉलिग्राफ एक मशीन है जिसमें व्यक्ति से अटेज किये गए सेंसर से मिलने वाले सिगनल को एक मुविंग टेपर पर रिकॉर्ड किया जाता है इसमें व्यक्ति के शरीर पर 6 सेंसर अटेज किये जाते ही अब जानिये कि क्यों करवाया जाता है polygraphy test जब आरोपी या संदिग्द पूच ताच में कुछ छिपाने की कोशिश करता है या अपना बयान बार बार बदल देता है किसका लिया जाता है polygraphy test अदालत की पर्मेशन और संदिग्द की सहमती से जाज एजेंसी कर सकती है टेस्ट कैसे काम करता है पॉलिग्राफी मशीन इन्हें रिकॉर्ड करता है सांस लेने की गती, व्यक्ति का पल्स, व्यक्ति का ब्लड प्रेशर, व्यक्ति का पसीना, हाथ पैर का मुवमें कॉलकाता के सिसले भी उलच गया है कि जिस आरोपी संजे रएक को कलकता पुलिस ने गृफ़तार क्या, उसका ब्रेमा है संजे के दोस्त ने उसके वेवहार को लेका जुकाहा उसे बहुत ध्यान से सुनने की जरूरत है कोलकता केस की जाज कहीं उलच कर दम ना तोड़ दे इसलिए की सीबी आई कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाती है सीबी आई हर एक उस तकनीक का इस्तमाल कर रही है ताकि इस मर्डर मिश्ट्री से परदा उठाया जाए लेकिन इस तरह से इस घटना और इस वारदात ने कोलकता ही नहीं बलकि पूरे देश में आक्रोश की लहर दोड़ा के लिए और हर तरफ दरिंदे के लिए फासी और बेटियों के लिए इंसाब की मांग की जारी है सियालदा कोट कलकत्ता हाई कोट सुप्रीम कोट जिसने सुदा संग्यान लिया सब की नजरे सीबी आई जाच पर टिकी हैं सीबी आई कोट में ये क्लियर कर चुकी है कि साच्छों के साथ छेड़ चाड़ किया गया लहाजा अब सवाल है कि क्या कोलकाता केस का सच देश के सामने आ पाएगा या लंबी जाच तारीख पर तारीख वाले फैसले में उलचकर कुछ भी मुकमल पता नहीं चल पाएगा क्योंकि इनसाफ में धेरी का एक मतलब ये भी होता है